Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, मेरा गला ख़राब हो चुका है, लेकिन आपके लिए रेसिपी तो लेके आनी ही है। तो यहाँ पर मेरे पास प्याज पड़ी हुई थी और उसके अंदर मैंने एक आलू काट करके डाला है। सिंपली हमें प्याज को लंबे लंबे स्लाइस में काट लेना है और काट के उसमें बेसन, हरी मिर्च, धनिया पाउडर और हरा धनिया सब कुछ आप ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लें और फिर आप इसको हाँ गरम तेल में डाल दें। और फ्रेंड्स, एकदम से ज़्यादा गरम तेल में ना डालें क्योंकि पकौड़ियाँ जो हैं वो बाहर से तो सिक जाएंगी पर अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो यहाँ पर आप थोड़ा फ्लेम जो है वो मीडियम लो रखें। मीडियम लो रखना है आपको, ज़्यादा हाई नहीं करना है और ज़्यादा लो भी नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा लो कर लेंगे तो पकौड़ियाँ सारा ऑयल पी लेंगी, फिर आप बोलोगे कि ये शिव्या ने क्या बता दिया। फिर आपको इसी तरीके से इसको सिकने देना है और आपको एकदम से इसको नहीं पलटना है, एकदम से नहीं पलटना है। जब आपको लगे कि ये नीचे से अच्छे से सिक चुकी है तभी आप इसको पलटें। अभी आप इसको अच्छे से सिकने दें। फ्रेंड्स, आपको लग जाएंगे यहाँ पर दो तीन मिनट इसको सिकने में, क्योंकि हम में बाहर से सिक सिकी हुई और अंदर से कच्ची नहीं चाहिए। तो यहाँ पर आप थोड़ा पेशेंस से काम करें। अब आप देख सकते हैं नीचे से अच्छे से सिक चुकी है और अब इसको आप पलट दें, पलट दें और छुटा भी लें। जैसे चिपक जाती है ना बेसन घी में डाल के एकदम चिपक जाता है या तेल में डाल के, तो वो आप हल्का हल्का सा अलग कर लें। आप देख सकते हैं मैं इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से अलग कर रही हूँ। फिर फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं पकौड़ियाँ तो हमारी दोनों ओर से गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। अब आप यहाँ पर एक प्लेट में निकाल लें और इसको हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व करें। फ्रेंड्स, ऐसी वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।